करोडों देश वास्यों की तरह ही मेरे रुदय के भी करीब है और इस पर बात करना मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझता हूँ ये विशय स्री राम जन्ब भूमी से जुड़ा हुआ ये विशय है आयोध्या में स्री राम जन्ब स्थली पर भगवान स्री राम के भव्य मंदीर के निर्मान से जुड़ा हुआ माननी अध्यक्ष महोदय नव नवंबर दोहजार उन्नीस 9 नवंबर दोहजार उन्नीस को मैं करतारपूर साहब परिडोर के लोकारपन हेतू पंजाब में था गुरु नानक देवजी का पांसो पचासवा प्रकाश परवथा बहुत ही पवित्र वातावरण था उसी दिव्य वातावरण में मुझे देश की सरवोच्छ अदालत वरा राम जन्ब भूमी विशे पर दिये गए आयतियासिक फैसले के बारे में पता चला था इस फैसले में माननिय सरवोच्च अन्यायले ने कहा था कि स्री राम जन्ब भूमी के विवादि स्थल के भीतरी और बाहरी आंगन पर राम लला विराजमान का ही स्वामित्व है माननिय उच्चतम न्यायले ने अपने आदेश में ये भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामश करके सुन्नी सेंट्रल वकब बौर को पांच एकर जमीन आवंटिफ करें माननिय अद्दक जी मुझे आज इस सदन को पूरे देश को ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबह केंद्रिय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रीम कोड के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपूर्ण नीर्णे लिये गए हैं मेरी सरकार ने सुप्रीम कोड के निर्देशानु सार स्री राम जन्मस्थली पर भगवान स्री राम के भव्यमंदिर के निर्मान के लिए और इससे सम्मन्दित अन्य विशाओं के लिए एक ब्रहद योजना तैयार की है सुप्रिंग कौर्ड के आदेशों के अनुसार एक स्वायत्त ट्रस्ट स्री राम जन्म भूमी तिर्टक्षेत्र ट्रस्ट का नाम होगा स्री राम जन्म भूमी तिर्टक्षेत्र स्री राम जन्म भूमी तिर्टक्षेत्र का गठन करने का प्रस्ताव पारिद किया गया है ये ट्रस्ट अयोज्ञा में भगवान स्री राम की जन्म स्थली पर भव्य और दिव्य स्री राम मंदिर के निर्मान और उससे सम्मंदित विशव पर निर्णय लेने के लिए पूर्ण रुप से स्वतंत्र होगा माननिय सर्वच अदालत के आदेश अनुसार गहन विचार विमर्ष और समवात के बाद अयोध्या में पांच एकर जमीन सुन्नी वकब बोड को आवंटित करने का अनुरोथ उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया इस पर राज सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है मानिय अद्यक जी भारत के प्राणवायू में भारत के आदर्शों में भारत की मर्यादाओं में भगवान स्री राम की महत्ता और अयोध्या की एतियासिक्ता से अयोध्या ध्राम की पवित्रता से हम सभी भली भाती परिचीद है अयोध्या में भगवान स्री राम के भव्य मंदिर के नेर्माण वर्तमान और भविश्म में राम लला के दर्शन करने के लिए आने वाले स्रधारों की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते विए सरकार द्वारा एक और महत्वपून निर्णे लिया गया है मेरी सरकार ने फैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहट अधिग्रुहित संपुर्ण भूमी जो लगबग 67.703 एकड है और जिसमें भीतरी और बहरी आंगन भी सम्मिलीद है उसे नवगठीत स्री राम जन्ब भूमी तीर्तक्षेत्र को हस्तार्न तरीक किया जाए मान्य देश महोदय नव नवंबर को राम जन्ब भूमी पर फैसला आने के बाद सभी देश वास्यों ने अपनी लोकतंत्रिक व्यवस्ताओं पर पूर्ण विस्वाद जताते हुए बहुती परिपक्पता का उदाहरन दिया था मैं आज सदन में देश वास्यों के इस परिपक्प व्यवार की बूरी बूरी प्रसंसा करता हूँ मायने देश से हमारी संस्कृती हमारी परंपराई हमें वसुधय कुटुम कम और सरवे भवन्तु सुकिनः का दर्शन देती हैं इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेणा भी देती हैं हिंदुस्तान में हर पंत के लोग चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो, बवद, पार्शी और जैन हो हम सभी एक ब्रहत परिवार के ही सदस्य है इस परिवार के हर सदस्य का विकास हो, वो सुखी रहे, स्वस्त रहे, सम्रुद्ध बने, देश का विकास हो इसी भावना के साथ मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही है आईए, आईए इस अहितिहासी क्षण में हम सभी सदस्य मिल कर अयोध्या में स्री राम धाम के जिर्णोधार के लिए बव्य राम मंदिर के निर्वान के लिए एक स्वर में अपना समर्धन दे कर दो समर्धन जिर्णोधार के लिए पर चल रही है झाल झाल